सम्मानित साथियों को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आइए साथियों, निपुण भारत अंकुर अभ्यास पुस्तिका कक्षा-3री के बच्चों के लिए जो पर्यावरण अध्ययन की जारी हुई है, इसकी हम महत्वपूर्ण वर्कशीटों को हल करेंगे। इसी वर्ष इसे कोर्स में शामिल किया गया है, इसलिए इसमें कार्य करने में आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। साथियों, आप हमारे चैनल पर एडगेट और बिस्कोर से संबंधित समस्त वर्कशीटों का हल देख पाएंगे प्लेलिस्ट पे, तो आप वहां से निकाल लीजिए। तो आइए हम आज शुरू करते हैं महत्वपूर्ण सप्ताह-13 की महत्वपूर्ण वर्कशीटों के। पाठ का नाम है पकाएं और खाएं। तो इसके अंतर्गत जितने भी दिवस की वर्कशीट दी गई हैं उनकी वर्कशीटों को हम हल करते हैं। सीखने के बिंदु हैं खाना पकाने में इस्तेमाल होने वाले विभिन्न बर्तनों की सूची बनाना। अब हम देख रहे हैं अभ्यास क्रमांक 1 दिया है, आपने सुबह से विद्यालय आने तक कौन-कौन से बर्तनों का उपयोग किया है बताना है। तो आप बता सकते हैं कि हमने कप, मग, बाल्टी, खाना खाने के लिए थाली, गिलास, टिफिन आदि का हमने उपयोग किया है। बर्तन किस चीज़ से के बन, बने थे बता सकते हैं, तो आप बता सकते हैं कि स्टील से बने थे या प्लास्टिक से बने थे। विद्यालय में कौन-कौन से बर्तन हैं, तो विद्यालय में बता सकते हैं गंज है, टंकी है, लोटा है, गिलास है, पानी निकालने के लिए डंडी वाला जो लोटा होता है वो है। तो इस तरह आप बता सकते हैं। फिर है बर्तन और किन किन चीज़ों से बन सकते हैं, तो बता सकते हैं कि मिट्टी से बन सकते हैं, जर्मन से बन सकते हैं, कांसा से बन सकते हैं, पीतल से बन सकते हैं। इस तरह आप यहाँ पे उत्तर बता सकते हैं। फिर है नंबर 1, आपके घर की रसोई में खाना बनाने में उपयोग होने वाले बर्तनों के नाम लिखो। तो तवा, बर्तन, गंजी, गंज, गिलास, बाल्टी, ढक्कन इत्यादि आप बता सकते हैं। फिर है नीचे चित्र में दिए गए बर्तन किससे बने हैं, लाइन खींचिए और मिलान कीजिए। थाली स्टील से, कप कांच से, मिट्टी का मटका हो जाएगा, कांच से ही हमारा गिलास हो जाएगा। इसी प्रकार जो गमला है मिट्टी से बना है, दीपक जो है मिट्टी से बना है, चम्मच स्टील से बनी है, पीतल से जो है हमें यहाँ पे घघरा दिखाई दे रहा है, और इसी प्रकार स्टील का यहाँ पे बटका और पानी पीने की बोतल। अब हम देख रहे हैं दिए गए बिंदुओं को मिलाकर चित्र पूरा करिए और इसमें आपको रंग भी भरना है और नाम भी लिखना है। तो ये हो जाएगा हमारा तवा और ये हो जाएगी कढ़ाई। इसी प्रकार चित्र में दिए गए बर्तन का नाम लिखिए, यह किस चीज़ का बना है और इसका उपयोग किस काम के लिए होता है बताना है। तो ये मटका है, मिट्टी से बना है, इसका उपयोग गर्मी में ठंडा पानी रखने हेतु होता है। अब हम देख रहे हैं बड़ों से अतीत में इस्तेमाल होने वाले बर्तनों के बारे में जानना। नीचे दिए गए चित्रों को पहचानिए एवं दिए गए स्थान पर उनका नाम किससे बने हैं एवं उपयोग लिखना है। तो हम देख रहे हैं नाम चक्की और सील किससे बना है, पत्थर और पत्थर से। फिर इसका उपयोग दाना पीसने और चटनी बनाने में होता है। अगर इसे हम अलग तरीके से देखें तो इसे हम सूपा भी मान सकते हैं। ये सूपा मानेंगे तो फिर यहाँ लकड़ी के बारे में बताना है कि ये लकड़ी से या बांस से बना होता है। अब हम देख रहे हैं अभ्यास क्रमांक दो, नाना दादी से पता करिए, अपनी दादी या नानी से पूछिए पहले वह दाल चावल किस बर्तन में बनाती थी, तो वो बताएंगे कि मिट्टी के बर्तन में। वे बर्तन किससे बने होते थे, तो मिट्टी से। उस समय पंगत में खाना किसमें खिलाते थे, थाली कटोरी किससे बनी होती थी, तो बता सकते हैं कि पत्तों की बनी होती थी। अपनी दादी या नानी से पूछकर पत्ते के दोने पत्तल बनाकर शाला में लाएं, तो आप ये बनाकर ला भी सकते हैं। फिर है अतीत के दादा दादी दा, दादी नानी द्वारा बताए बर्तन तथा अभी आपके घर के किन्हीं दो दो बर्तनों के चित्र बनाकर रंग भरिए एवं उनके नाम लिखिए। तो मटका और यहाँ पे हम तवा बना सकते हैं। इसी प्रकार वर्तमान के हो जाएंगे डिब्बा और बाल्टी। इसी प्रकार कागज़ की लुगदी से बर्तन बनाने की प्रक्रिया सही पढ़कर सही क्रम में लिखिए। तो सर्वप्रथम हम कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े करेंगे, फिर टुकड़ों को पानी में भिगोएंगे, फिर कूटकर बारीक पीसेंगे इसे कागज़ को। फिर हम देखेंगे चौथे नंबर में किसी बर्तन पर चिपका कर आकार दे देंगे और फिर तीन पाँच तीन चार पाँच दिन उसे सुखा लेंगे और फिर सूखने के बाद उस पर रंग भर देंगे। इसके बाद बर्तन किन किन चीज़ों के बने होते हैं, तो मिट्टी, पीतल, स्टील और तांबा के बने होते हैं। हम तीसरे दिवस की वर्कशीट नंबर उनहत्तर भी देख रहे हैं। खाना पकाने के विभिन्न तरीकों का उपयोग करके तैयार किए गए खाद्य पदार्थों को पहचानना। तो इस चित्र में क्या दिख रहा है, तो फल और सब्जी चित्र में दिख रहे फलों के नाम बताएं तो सेब फल हो जाएगा। चित्र में दिख रही सब्जियों के नाम आलू, गोभी, भटा, लौकी और भिंडी हो जाएगी, पत्ता गोभी। इस तरह हमें प्रतिदिन अपने भोजन में क्या खाना चाहिए, तो हरी सब्जियां और सलाद खाना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, अभ्यास क्रमांक दो दिया गया है। दिए गए चित्र में से पकाकर खाने वाली सब्जियां, फलों और को चौकोर, जैसे करेला, इसी प्रकार लौकी, आलू और ये हो जाएगी गोभी, इसको हाँ और ये टमाटर, इसको भी हम पकाकर खाते हैं। और ऐसी वस्तुएं या ऐसे फलों को गोले लगाएं जिसे हम कच्ची एवं पकाकर दोनों तरीके से खा सकते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं पकाकर खाने में टमाटर, इसको हम कच्चा भी खा सकते हैं, मटर को भी हम कच्चा खा सकते हैं, कैरेट और ककड़ी को। अब हम देख रहे हैं यहाँ पे पकाकर खाने में लौकी, आलू, गोभी, करेला, कच्चे खाने में टमाटर, प्याज, ककड़ी, मटर, गाजर, पकाकर और कच्चा दोनों मटर को, गाजर को, केला को और मटर टमाटर को, इस तरह हम यहाँ पे लिख देंगे। आगे कह रहा है पूड़ी बनाने की प्रक्रिया को क्रमबद्ध करें। तो सर्वप्रथम हम देख रहे हैं आटा गूँथेंगे, फिर आटे के छोटे छोटे गोले बनाएंगे, फिर गोले से पूड़ी बेलना, फिर चौथे नंबर में कढ़ाई में गर्म तेल में तलना। इसके बाद हम देख रहे हैं नीचे दिए गए भोजन को उन, उनके पकाने के तरीके से मिलान करिए। तो पूड़ी तलकर, भुट्टा को भूनकर, रोटी को सेक कर, चावल को उबालकर और इडली को भाप द्वारा पकाकर। अब देख रहे हैं चित्र में दिए गए खाद्य पदार्थों को आप किस प्रकार पकाकर खाते हैं। तो मक्का को भूनकर भी खाते हैं, उबाल कर भी, मूंगफली को भी भूनकर खाते हैं, उबाल कर भी खा लेते हैं। अब हम दे, देख रहे हैं चौथे दिवस की कारशीट वर, चौथे दिवस की हम वर्कशीट नंबर सत्तर भी देख रहे हैं। यहाँ पे हम देख रहे हैं एक बात दी गई है इस अभ्यास क्रमांक एक में, गर्मी की छुट्टी के बाद मोनू और गोलू विद्यालय आए। मोनू, मैं अपनी माँ के साथ नानी के घर गया था, नानी चूल्हे में लकड़ी जलाकर रोटी बना रही थी। गोलू बोला, मेरी बुआजी ने उपले या कंडे में बाटी और बैगन का भरता बनाया था। मोनू बोला, शाम को मामा रेलवे स्टेशन ले गए थे, रास्ते में बाल्टी जैसे चीज़ में से धुआं निकल रहा था। मामा ने बताया यह सिगड़ी है, इसमें कोयले से खाना बनता है। फिर गोलू, मेरी बुआजी ने रात में बिजली से चलने वाले हीटर पर खाना बनाया था। मोनू बोला, मेरी माँ तो घर पर गैस चूल्हे पर ही खाना बनाती। गोलू बोला, हाँ गैस चूल्हा तो हमारे यहाँ भी है, पर कल पापा धूप में रखकर खाना बनाने वाला सोलर कुकर लाए, उसमें सौर ऊर्जा से खाना बनता है। मोनू बोला, अरे धूप में भी खाना बनता है, मैंने तो तेल से जलने वाला स्टोव भी देखा है। अब प्रश्न बनते हैं, चूल्हे पर रोटी किसने बनाई थी? तो हमने देखा कि चूल्हे पर जो रोटी थी वो नानी ने बनाई थी। फिर है गोलू की बुआजी ने किसमें बाटी और बैगन का भरता बनाया था? तो वो उपले जो गोबर के थे, कंडे जिसको कहते हैं। सिगड़ी में क्या जलता है? तो कोयला। हीटर किससे चलता है? तो बिजली से। सोलर कुकर में किस ऊर्जा से खाना बनता है? तो सूर्य के प्रकाश से या ऊर्जा से खाना बनता है। फिर पर्यावरण की दृष्टि से उपयुक्त सर्वाधिक उपयुक्त ईंधन कौन सा हो सकता है? तो ये हो सकता है हमारा सौर कुकर, सोलर कुकर और आ, हीटर और गैस। अब हम देख रहे हैं अभ्यास क्रमांक एक में दिए गए अनुच्छेद में से भोजन पकाने के साधनों के नाम लिखो। तो कंडे, लकड़ी, हीटर और सिकड़ी हो जाएगा। अब हम देख रहे हैं वर्ग पहली में ईंधन के नामों पर गोला बनाएं एवं नाम लिखें। तो केरोसिन, बिजली, कोयला, गैस और लकड़ी, इसको यहाँ पे हम नाम सहित लिख देंगे। आगे चलते हैं साथियों, पर्यावरण को हानि पहुंचाने वाले किन्हीं दो ईंधनों के नाम बताना है तो केरोसिन और लकड़ी हो जाएगा। अब है पर्यावरण को हानि ना पहुंचाने वाले दो ईंधनों के नाम, तो ये हो जाएगा गैस और बिजली। इसके बाद हम देख रहे हैं पाँचवें नंबर, पाँचवें दिवस की वर्कशीट नंबर इकहत्तर भी दी गई है। यदि किसी बच्चे या बड़े को उल्टी दस्त हो तो उसे क्या देना चाहिए, आइए सीखते हैं। ओ आर एस का घोल कैसे बनाएं? प्रथम चरण में एक गिलास में पानी लेंगे, द्वितीय चरण में उसमें एक चुटकी नमक मिलाएंगे और तृतीय चरण में एक चम्मच शक्कर मिलाएंगे और घोल तैयार हो जाएगा। बच्चों से दो दो के समूह में ओ आर एस घोल बनवा भी हम सकते हैं। शिक्षक साथी आपसे यह कार्य करवाएंगे। अब है पहचानो, तो हमें चना यहाँ पे फूला हुआ दिखाई दे रहा है, तो पहचानो यह क्या है, तो चना है। चने के सफ़ेद भाग जैसा क्या है, तो ये इसका अंकुरण है। आपको पता है यह कैसे अंकुरित होता है, तो बता सकते हैं कि इसको हम पानी में डालते हैं और कपड़े में बांध के इसको कपड़े को नरम करते हैं तो ये अंकुरण इससे बाहर निकल जाता है। फिर इसके खाने के क्या फ़ायदे हैं, तो शरीर इससे स्वस्थ रहता है, हष्टपुष्ट होता है। फिर है आप सभी घर पर रखे चने अनाज को अंकुरित करें और खाएं। अब है अनाज को अंकुरित कर चाट बनाने की विधि के चरण को सही क्रम में लिखिए। तो सुबह सर्वप्रथम हम देख रहे हैं इसमें दिया गया है, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसको हमको क्रम से जमाना। सर्वप्रथम हम अनाज के दानों को धोकर एक बर्तन में पानी में भिगोकर रात भर ढक देंगे। फिर सुबह पानी फेंक कर दोनों को कपड़ों में बांध देंगे। फिर दो तीन दिन बाद अनाज के दाने अंकुरित हो जाएंगे और फिर अंकुरित अनाज में टमाटर, प्याज, नमक, मिर्च आदि मिलाकर चाट बनाएंगे। आओ बिना पकाए लस्सी बनाएं। तो लस्सी हम दूध, दही, बर्फ़ और शक्कर से बना सकते हैं। आओ साबुत मूंग अंकुरित करें। तो सर्वप्रथम मूंग कपड़ा लेंगे, पानी डालेंगे और बर्तन ले लेंगे। इस तरह हम तैयार कर लेंगे। अब हम चलते हैं छठवें दिवस की ओर। वर्कशीट नंबर बहत्तर भी दी गई है। निम्नांकित बर्तनों के नाम लिखिए और जो आपके घर में हैं उन पर सही का निशान लगाएं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुकर, पानी हीटर, कढ़ाई, बेलन और चम्मच है। इसी प्रकार यहाँ पे हमको बर्तन और सामग्री खाने वालों के नाम वाली खाने वाली के नाम नीचे दी गई सारणी में उचित स्थान पर लिखिए। चम्मच से हम क्या खा सकते हैं, देख सकते हैं कांटे वाली चम्मच, पपीता खा सकते हैं, प्लेट तो इससे चम्मच से भी खा सकते हैं अंडे। छन्ना का उपयोग दूध और कटोरी का उपयोग दूध, इस तरह हम ले सकते हैं। फिर है, अगर बर्तन नहीं होते तो हम किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ता तो हम भोजन सही से पका नहीं पाते, पानी सही से पी नहीं पाते, वस्तुएँ सही से रख नहीं पाते भोज्य पदार्थ से संबंधित। अब है, सोचिए यदि आपको रोटी बनाना हो तो आप क्या क्या करेंगे रोटी बनाने की प्रक्रिया। तो सर्वप्रथम आटे को गूँथेंगे, फिर छोटे छोटे गोले बनाएंगे, फिर हम गोले को बेल लेंगे और फिर रोटी को सेकेंगे। अगला है, यहाँ पे आपको प्रेशर कुकर का चित्र बनाना है और नीचे भोज्य पदार्थों के नाम बना लिखना है कि इसमें क्या क्या पका सकते हैं। तो चावल, दाल, पुलाव और सब्जी। इस तरह आप यहाँ पे कुकर का, प्रेशर कुकर का चित्र बना लीजिए साथियों। आगे कह रहा है, नीचे दिए गए चित्रों में भोजन बनाने के तरीकों के नाम लिखो। तो भूनना, तलना, सेकना और पकाना, और ये हो जाएगा सेकना। इसी प्रकार दिए गए बिंदुओं को मिलाकर चित्र पूर्ण करें, इसमें रंग भरें। दी गई जगह में इसका नाम व किस ईंधन से चलता है और इसका उपयोग, तो ये हो जाएगा सोलर कुकर, ईंधन सूर्य का प्रकाश और इसका उपयोग भोजन पकाने में होता है। इस तरह साथियों समस्त वर्कशीट इस सप्ताह की हमारी यहाँ पे जो तेरहवां सप्ताह है कंप्लीट होती है। आशा है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। एडुकेटर बिस्कोर से संबंधित वर्कशीटों के हल पाने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, उसके प्लेलिस्ट पे जाएं, वहाँ पे आपको संपूर्ण हल मिल जाएगा। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरा नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।